BJP ने इस गिरफ्तारी को लेकर Mamta सरकार पर हमला बोला है। BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कहा है कि पहले दिन से शाहजहां शेख सरकार के संरक्षण में था और ये गिरफ्तारी दिखावे के लिए की गई है।
पचास दिन के बाद तृणमूल कांग्रेस ने स्वीकारा है कि शाहजहां तो हमारे पास ही था। दरअसल पिछले पचास दिन से जब भारतीय जनता पार्टी ने संदेशखाली की महिलाओं की आवाज बनने का काम किया और जब कोर्ट को बार-बार फटकार लगानी पड़ी, तब जाकर तृणमूल कांग्रेस ने आज शाहजहां को गिरफ्तार दिखाया है। ये तो केवल आई वॉश है, ये केवल कॉस्मेटिक है और ये संरक्षण प्राप्त शाहजहां था। आज इसका प्रमाण है कि राज्य द्वारा संरक्षण इसको मिल रहा था। कुणाल घोष ने तो बोल ही दिया कि अब क्योंकि हाईकोर्ट ने फटकार लगा दी, हम उसको प्रोड्यूस कर लेंगे। इसका मतलब कि वो हमेशा तृणमूल के साथ ही था। आज सवाल ये भी बनता है कि असेंबली से लेकर हर जगह पर Mamta दीदी और अभिषेक बनर्जी ने शाहजहां को क्लीन चिट डिफेंड किया और दूसरी ओर जो हिंदू महिलाएं जिनके साथ बर्बरता हुई उनके लिए आवाज उठाने वालों को गिरफ्तार किया। परंतु आज जब ये सारे घटनाक्रम की वजह से शाहजहां को गिरफ्तार दिखाना पड़ रहा है, तो सवाल ये बनता है कि आज प्रियंका वाड्रा इंडिया अलायंस के नेता जो अमूमन महिलाओं के विषय पर बोलते हैं, क्या आज वो कम से कम बोलेंगे?
हमारे सहयोगी लगातार इस खबर पर जुड़े हुए हैं। मनीष, एग्जैक्टली ये गिरफ्तारी कहां से हुई और जैसा कि BJP आरोप लगा रही है कि ऑलरेडी बंगाल पुलिस को तो ये पता ही था कि है कहां, लेकिन संरक्षण मिल रहा था।
हाँ बिल्कुल, देखिए ये सवाल बहुत जायज़ है। उसकी वजह यह है कि मिनाका के आसपास से गिरफ्तारी हुई है। बशीरहाट में ही ये मिनाका पड़ता है और ये जो पूरा इलाका आप देखेंगे, बशीरहाट का मिनाका, सरबेरिया, संदेशखाली, बेड़मजूर, ये आसपास ये लगभग साठ सत्तर किलोमीटर के दायरे में है। कल शाम को शुभेंदु अधिकारी ने ये आरोप लगाया था कि लगातार पुलिस को लोकेशन मिल रही है और, और कहीं ना कहीं पुलिस को और पश्चिम बंगाल प्रशासन को अच्छी तरीके से पता है कि शेख शाहजहां कहाँ है और सुबह गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन जिस तरीके से गिरफ्तारी हुई है नाटकीय तरीके से, उस पर बहुत बड़ा सवाल है कि सुबह पांच बजे ही उसको गिरफ्तार करके कोर्ट के लॉकर रूम में रख दिया गया ताकि किसी तरीके से मीडिया के कैमरे उसको दिखा ना सकें। तो ये बहुत बड़ा सवाल है कि और उस दिन गिरफ्तारी हुई है जब उसको कोर्ट ईडी की तरफ से एक नोटिस मिला, यानी आज के दिन शेख शाहजहां को ईडी के सामने पेश होना था और उससे पहले जब कोर्ट ने यह कह दिया कि सिर्फ पश्चिम बंगाल पुलिस ही नहीं बल्कि सीबीआई और ईडी भी गिरफ्तार कर सकती है, तो कहीं ना कहीं इस बात का अंदेशा था कि ईडी अब एक्टिव होती और शेख शाहजहां को गिरफ्तार करने की पूरी तैयारी की जाती, लिहाजा पहले ही गिरफ्तार कर लिया जाए और गिरफ्तार हो गया, उसको कोर्ट के लॉकर रूम में रखा गया है, बारह बजे कोर्ट में प्रोड्यूस किया जाएगा।
जी, लेकिन कम से कम इस गिरफ्तारी के बाद एक न्याय की आस जगी है कि देर है पर अंधेर नहीं है, लेकिन अब देखना यह होगा इस पूरे मैटर को पुलिस किस तरीके से आगे लेकर बढ़ेगी।
लेकिन ये इलाका वही।
BJP और टीएमसी के बीच में सियासी वार पलटवार तो जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए आपका।